के साथ स्वागत कीजिए गौड पब्लिक स्कूर द्वारा तयार की गई देश्भक्ति स्किट जिसका शीर्षक है आजादी की लडाई आज हम आजादी दिवस मना रहे हैं लेकिन यह आजादी हमें उपहार में नहीं मिली है इसके लिए एक लंबी यात्रा करने पड़ी है आजादी की यात्रा इस यात्रा में हजारों लाकों लोगों ने अपनी जान की कुर्बाने दी 1919 जलियावला बाग आज हमारी बैसाखी का दिन है लेकिन पूरा पंजाब बैसाखी नहीं मनाएगा हम सब बैसाखी नहीं मनाएगे हाँ हाँ हम बैसाखी नहीं मनाएगे जब तक हम अंग्रेजों को भारत से बाहर नहीं निकाल देते, पूरा पंजाब पैसाखे नहीं बनाएगा अच्छा, तो तुम सब हमारा विरोज करता है, भाग जाओ यहां से, इसका अच्छाब बहुती बुरा होगा हम नहीं जाएंगे, तुम लोग जाओगे, हमें नहीं, तुम को भारत से भागना होगा विरोज़र्स, फायर यह जमी हमारी, यह धरती हमारी, यह खेत हमारे अभी थोड़ी देर पहले, हमारी यह फसली लहरा रही थी, पर इन अंग्रेजों ने हमारी फसले बरबाद कर दी इन अंग्रेजों ने एक ही जटके में, इन सब फसलों को काट दिया अंग्रेजो तुम्हारे इस अत्याचार से हम डरेंगे नहीं इस अत्याचार का बदला लेकर रहेंगे हम आजादी लेकर रहेंगे जलिया वाला बाग हर इंदुस्ताने की आख नम कर गया इस कान में कितने मासूमों की आहूती चड़ गई इतनी हेवानियत से इंसानियत कतल कर दी गई जलियावाला बाग के हत्यकान ने आजादी की आग में गी देने का काम किया मासूम औरतों बच्चों की दर्द बरी जीखे और सिस्क्या इनकलाब का गूंज बन कर उपरी लाला राजपत राय, भगत सिंग, राजगुरू, सुब्देव सरी के टांतिकारियों ने भारत की इस जमी से विदेशी दर्दों को निकाल फेकने के मनसूबे मजबूत कर लिये आठ हप्रेल 1929 लाला राजपत राय के नत्रत्त में साइमन कमीशन के खिलाफ एक भारी जुलूस निकाला गया C-Simon Commission Russian बभकुव Indians, तुक हमारी बासनमद में नही आए, नहीं आट रहा दाए, नहीं पले में नहीं आटी, श् unmot 10 आप आगे बड़ो हम आपके साथ है लाला जी को तो बहुत गेरी चोट लगी है उनका सर फट गया है मेरे शरीर में लगी एक एक लाठी अंग्रेजी सरकार के कफन मैं कील का काम करेगी ये आजादी की लड़ाई रुखनी नहीं चाहिए ये जिम्मेदारी मैं तुम सब को सौब कर जा रहा हूँ लाला राजपत्राई की दर्दनाक मौत के बाद भगत सिंग सुगदेव राजगुरू वतन के इन मतवालों के खून में ऐसा अबाल आया जिसका सामना करना अंग्रीजी सरकार के लिए मुश्किर हो गया अंग्रीजों को करारा जवाब देने के लिए स्कॉट और सेंडर्स को मारने की रूप रेखा रची गई सेंडर्स मारा गया चारो तरस तहल का मचा था दिवारों पर लिखा था लाला जी की मौत का बदला ले लिया गया है भगत सिंग समीट सभी वहां से फरार हो गए आट अप्रेल 1929 दिल्ली में ब्रिटिश सरकार की सेंट्रल लजिसलेटिव असेंबले की बैठक में दो बम धमाके की आवासों रहे दी इन धमाकों ने अंग्रेजी हुकूमत को हिला कर रख दिया इस घटना को अंजाम देने वाले भगत सिंग राजगुरू और सुखदेव ने अपने आपको अंग्रेजों के हवाले कर दिया 1930 को अदालत ने अपना फैसला सुनाया मुल्जिम भगत सिंग मुल्जिम राजगुरू मुल्जिम सुखदेव को दफ़ा 121 और दफ़ा 302 के तहद ए अदालत तीनों को मुझलिम करार देती है और इस गुस्ताकी के लिए ए अदालत इन तीनों को सजा मौत की सजा सुनाती है सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जूर कितना बाजवे गातिल में है पुत्तर की हाय है तेरा मैं जंगा हुमा फिक्कर करने की कोई गल नहीं पुत्तर मेरा दिल तेरी तरह पत्थर दिल नहीं होगा तेरी यह गला सुनके मेरा कलेचा फटे जा रहे मा मेरा दिल कोई पत्थर जैसा नहीं है एक वतन परस्त का दिल है जो मेरे देश प्रेम के जजबेनों ताकत देता है माँ, आज मेरी तपस्या पूरी होने जा रही है जे तु रोई तो मैंनो तब कलीफ होई है सोच तेरा पुटर आज शादी करने वास्ते जा रहा है फर्क केबल इतना है वो घोड़ी पर नहीं फासी पर चटने वास्ते जा रहा है आज तू क्रांतिकारी की मा है, कर तू एक शहीद की मा होगी मा पुत्तर भागत तू इतनी छोटी उम्र में हम सब को छोड़ के चला जाएगा तूने जिन्दगी में देखा ही क्या है पुत्तर मैंने अपनी मा देखी है जिसने मुझे एक ही बात बताई है कि बेटे अपने देश के लिए एक बार मरना सौ बार जन्म लेने के बराबर होता है अच्छा मा अब आशिरवाद दे आखरी बर विदाय लेने का समय आ गया है भागत मेरे लाल सर जुदा करेंगे सर उठा के जलत देश के वासते या लुटा के जलत जादेवानों को देखो अतन के लिए शम आदादी की वो जला जाएंगे भागत सिंग तुमारे को आखरी खाईश हमारे हाथ खोल दिये जाए हम तीनों दोस्त एक दूसरे से गले मिलना चाहते हैं उनके हाथ खोल दिये जाएंगे सिंग जसान के जाएंगे हम वोले खोल दिये मीडना झाल, खोल प्याँ प्याँ खोल, फ्याँ वो माई मेरी क्या फिकर तुझे क्यूं आख से दरिया बहता है तू कहती थी तरा चांद हुमें और चांद हमेशा रहता है तेरी मिट्पी मैं दिल जामा गुल बन के मैं खिल जामा इतनी से हैं दिल की अरिजू देश की हर एक नौजवान के मन में आजादी की नई उमंग लोरे लेने लगी अंग्रेजो भारत छोड़ो का नारा जोर पकड़ रहा था सबने एक आजाद भारत का सपना देखना आरम कर दिया था हर कोई अपने अपने ढंक से इस महा यग्य में अपनी आहूती दे रहा था सुभाष चंद्र बोस रानी लक्ष्मी बाई तात्या टोपे और मंगल पांडी जैसे सहीदो की कुर्बानी रंग लाई 15 अगस 19 से तालिस को बायत अजाद हुआ